इस वक्त मैं यूसमर्ग की अपर रीचेस के अंदर हूँ and this area is very beautiful with lush green meadows and tall woody trees और दाएं बाएं मैं देख रहा हूँ कि दियार के बड़े खूबसूरत पेड़ हैं और इन पेड़ों के बीच यहाँ Viburnum Plant जो है काफ़ी मकदार में ग्रो कर रहा है, जो इस एरिया की खूबसूरती को बढ़ाता है। अगर हम जे एंड के के Viburnum plant की बात करें, जिसे कॉमनली हम Guch भी बोलते हैं, तो हमारे रजौरी डिस्ट्रिक्ट में दरहाल का अपर रीचेस हो गई, थन्ना मंडी की अपर रीचेस, देरा गली वगैरह, तो ये एरियाज जो हैं they are rich habitat of this Viburnum. और इसी तरीके से चूंकि मैं यूसमर्ग के अंदर हूँ और यूसमर्ग की जो माउंटेनियस रीजन है, Viburnum plant जो है हर जगह मुझे मिल रहा है और ये इस एरिया की खूबसूरती को बढ़ा रहा है। जितने भी यहाँ मीडोज़ में देख रहा हूँ वहाँ पर क्लस्टर ऑफ पैचेस जो हैं इस Viburnum plant के हैं और इसके जो चार स्पीशीज़ हैं जे एंड के में ग्रो कर रही हैं, Viburnum grandifolium, Viburnum frutescens, Viburnum coturnillifolium and इसी तरीके से Viburnum nervosum. लेकिन ये जो यूसमर्ग का एरिया है, यहाँ पर जो स्पीशीज़ यहाँ के फ्लोरा को ज़्यादा ऐड कर रही है वो है Viburnum grandifolium. So this Viburnum grandifolium grows well in temperate climate and mountainous region of this Yusmarg area. और चूंकि ये जो Viburnum है ये दो से तीन मीटर इसकी ग्रोथ जाती है, ये it's it's it is a shrub. और इस वक्त चूंकि ये फ्लावरिंग स्टेज पे नहीं है, फ्रूटिंग स्टेज पे है। और ये जो Viburnum grandifolium है ये वाइटिश फ्लावर्स इसमें होते हैं और बाकी जो वैरायटीज़ हैं उनमें पिंकिश कलर के फ्लावर होते हैं। और इस वक्त आप देख रहे हैं कि ये जो फ्रूट्स इसके यहाँ पर क्लस्टर ऑफ बेरीज आप देख रहे हैं और अभी ये अनराइप हैं, मैं और भी दिखा सकता हूँ। अभी जो राइप फ्रूट दाएं बाएं कुछ प्लांट्स पे होंगे मैं दिखाऊंगा। तो इसकी जो ये जो स्पीशीज़ है Viburnum, इसकी बहुत सारी मेडिसिनल यूजेस हैं। इसका जो बार्क है, इसके बार्क का डिकॉक्शन हम इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर रिलीविंग जो हमारे मसल स्पैम हो गया या इसी तरीके से muscular cramps हो गए, उसको दूर करने के लिए इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। arthritis को दूर करने के लिए ये कारामद साबित हो सकता है। इसी तरीके से और बहुत सारे इसके यूज़ हैं। इसी तरीके से जो बेरीज़ हैं act as a source of food to the wildlife and even birds. इसके जो फ्रूट्स हैं ये बर्ड्स के लिए एक बेहतरीन फूड और वाइल्ड लाइफ के लिए ये साबित हो सकती है। बहुत सारे जो और मेडिसिनल यूज़ हैं, जैसे डाइजेस्टिव इश्यूज़ हो गए, किसी को गैस्ट्रो इंटेस्टिनल इश्यूज़ हो गए, उनको दूर करने के लिए, fever को दूर करने के लिए इसके बड़े पैमाने पर इस्तेमाल हो सकता है। इसी तरीके से अगर हम इसके ecological यूज़ की बात करें तो एक हमारे ये एक एरिया की खूबसूरती को बढ़ाता है। हम इसको ऑर्नामेंटल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं कि जो फ्लावर्स हैं they are very attractive, very showy. इस Viburnum provides pollinator support because इसके जो फ्लावर्स हैं they can attract bees and butterflies for pollination. अभी जो cluster of fruits आप देख रहे हैं, ये जो berries आप देख रहे हैं, यहाँ पर कुछ राइप भी हैं। तो, तो जब ये राइप होते हैं तो इस blood red colour का जूस जो है वो इससे निकलता है and these are very tasty. जब इसको हम च्यू करते हैं और इसके बाद सक करके, single seeded fruit है और बहुत ही टेस्टी फ्रूट है इसका। और आजकल के इस मौसम में लोग अपर रीचेस को आते हैं एंड वो भी इसको, इसके फ्रूट को एंजॉय कर सकते हैं। Thank you.